हेलो, कैसे हैं आप? Welcome back Anulekha kitchen recipe. तो आज हम बनाने वाले हैं करेले की सब्ज़ी, जिसे हम करेला दो प्याजा भी कहते हैं। तो आज हम इसे इस तरीके से बनाएंगे, ये बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा और इसे काट के हमें बहुत टाइम तक ना नमक पे रखना है ना पानी पे रखना है। डायरेक्ट काट के हम डायरेक्ट बनाएंगे और यकीन मानिए ये बिल्कुल भी आपको कड़वा नहीं लगेगा। तो फिर चलते हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया है पाँच से छः करेले और इसे मैंने धो के अच्छे से गोल गोल काट लिए हैं। देखिए, इसे मैंने कोई भी नमक नहीं डाला है, डायरेक्ट काटा है। और इसे अब मैं एक पैन लेके इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालूंगी। तेल को हम होने देंगे गरम। तो ये हो गए हमारे तेल अब गरम। अब इसमें मैं जो, जो काट के करेला रखा है उसे हम डाल देंगे और इसे कर देंगे हम अच्छे से फ्राई। आपको बहुत ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है, बहुत गोल्डन कलर नहीं लाना है, बस हल्का सा करेला हमारा पक जाए उतना ही आपको पकाना है। जैसा कि आपको पता है करेला डायबिटीज़ वालों के लिए कितना इम्पोर्टेंट है, तो इसमें से बिना कड़वाहट निकाले हम करेला बना रहे हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। ये देखिए, अब धीरे-धीरे हमारे करे, करेले फ्राई होने लगे हैं और बस अब आपको इस स्टेप तक ही करेले को फ्राई करना है, ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करना है, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन आपको नहीं करना है। अब हम इसे देखिए पूरे तेल को निकाल के वहीं पैन में छोड़ के इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो आपको इस तरीके से अच्छे से करेले को एक प्लेट में निकाल लेना है और जो ये तेल बचा है ना, इसी में हम अपनी सब्ज़ी बनाएंगे। तो ये देखिए, बढ़िया सा मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसी कढ़ाई में जो पैन है हमारा, उसमें हम आधा चम्मच ये हमने क्यूमिन सीड्स माने ज़ीरा ले लिया है। अब ज़ीरा जो पटकने लगे हैं तो इसमें मैं अब डाल दूँगी कटे हुए तीन बड़े कटे हुए प्याज। तो मैंने पाँच से छः करेला लिया है और तीन प्याज लिया है। तो अब इस प्याज को भी हम अच्छे से कर लेंगे फ्राई। इसे भी आपको ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, बस थोड़ा सा ये इसका मॉइस्चर निकल जाए उतना ही हमें पकाना है बस। तो अब ये हो गया है हमारा प्याज, बस इतना ही। इसमें मैंने दो बड़े स्लाइस किए हुए पतले पतले कटे हुए हरी मिर्ची का डाल दिए। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए बढ़िया सा हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे हमारे कुटे हुए अदरक। छोटा सा एक पीस लिया है मैंने, उसे छील के कूट लिया है मानदस्ताने में और इसे भी हम अच्छे से कर देंगे इसमें मिक्स। अब हम इसमें डाल देंगे हमारे जो फ्राई किए हुए करेले हमने रखे हैं ना, अब उसमें हम मिला देंगे। इसको मिलाने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब आपको इसमें डालने हैं कुछ मसाले। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल दूंगी हल्दी। आधे चम्मच मैंने इसमें हल्दी लिया है।
और इसमें डाल देंगे अब मसाले, नमक स्वाद अनुसार। और अब लिया मैंने धनिया पाउडर आधा चम्मच लगभग और लाल मिर्च पाउडर। मसाले की क्वांटिटीज़ आप अपने स्वाद के अनुसार रखिएगा। तो ये बढ़िया सा हो गया मसाला रेडी, डाल के हो गया रेडी। अब हम फटाफट इसे अच्छे से कर देंगे मिक्स। मसाले को मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे हमारे सबसे इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट्स सौंफ। कुटी हुई यहाँ दो बड़े चम्मच मैंने सौंफ ली है। अब इस सौंफ को डालने के बाद हम इसे भी कर देंगे अच्छे से मिक्स। तो ये देखिए बढ़िया सा कलर आने लगा है। करेला वैसे ही हमारे पक चुके थे, प्याज भी हमारा पक चुका है। तो देखिए क्या बढ़िया सा कलर आ गया है। अब इसे हम थोड़े देर ढक के तीन से चार मिनट धीमी आंच में पका लेंगे। तो तीन से चार मिनट के बाद ये देखिए करेला अब हो गया बिल्कुल तरीके से रेडी। अब इसमें मैं थोड़ा सा डाल दूँगी हरी धनिया। हरी धनिया डालने के बाद इसको भी अच्छे से कर देंगे मिक्स। अब इसमें हम डालेंगे सबसे इम्पोर्टेंट हमारा इंग्रेडिएंट्स है, जो है सबसे लास्ट में आपको डालना है, ये है हमारा अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर को डालने के बाद इसे हम कर देंगे अच्छे से मिक्स। ये मिक्स हो गए हैं तो हरा धनिया डाल देंगे। ये हमारे हो गए हैं करेले की सब्ज़ी रेडी। या इसे आप रोटी के साथ, दाल चावल के साथ सर्व कर लिए करिएगा। और लाइक share subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इसी तरह मेरे नए नए वीडियोस आते रहेंगे। तो चलते हैं, thank you.